आपकी खुशी में, आपके गम में, आपकी आंसुओं में, आपकी मुस्कुराहटों में, आपके आज में, आपके कल में, आपके साथ होगी एक कहानी और मैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल कथासागर में। दोस्तों, आज मैं आप सब लोगों के लिए सुभद्रा कुमारी चौहान जी की लिखी कहानी जम्बक की डिबिया लेकर आई हूँ। कहानी का वाचन पसंद आए तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इस कहानी का वाचन सुनते हैं मेरे यानी मंजू की आवाज़ में। इस जम्बक की डिबिया से मैंने एक आदमी का खून जो कर डाला है, इसलिए मैं इससे डरता हूँ। मैं जानता हूँ कि यही जम्बक की डिबिया मेरी मौत का कारण होगी। प्रोफेसर साहब ने कहा और कुर्सी पर टिक गए। उसके बाद हम सभी लोगों ने उनसे पूछा, जम्बक की डिबिया से मनुष्य की हत्या ये कैसे हो सकता है? सिगरेट बुझाकर ऐश ट्रे पर फेंकते हुए प्रोफेसर साहब ने कहा, ये बात उन दिनों की है जब मैं बीए फाइनल में पढ़ता था। केठानी हमारे घर का पुराना नौकर था, बड़ा मेहनती, बड़ा ईमानदार था। महीनों हमारी माँ जब घर के बाहर रहती थी, वो सारे घर की देखभाल करता था। एक चीज़ भी कभी इधर से उधर ना हुई थी। एक बार यही बरसात के दिन थे, मेरी छोटी बहन के शरीर पर लाल लाल दाने से उठ आए थे और उसके लिए मैं एक जम्बक की डिबिया खरीद लाया। मेरी माँ मशीन के सामने बैठी कपड़े सी रही थी। आसपास बहुत से कपड़े पड़े थे। वहीं मैंने वो डिब्बी खोली, भी के दानों पर जहाँ तहां लगाया और डिब्बी माँ के हाथ में दे दी। पास ही केठानी खड़ा खड़ा धुले हुए कपड़ों की तह लगा रहा था। जब मैं बहन के दानों पर जम्बक लगा चुका, तब केठानी ने उत्सुकता से पूछा, काय भैया, ई से ई सब अच्छो हुई जई हैं? मैंने कहा, हाँ, खाज, फोड़ा फुंसी, जले कटे, ये सब जगह दवा का काम करता है। इसके बाद केठानी अपने काम में लग गया और मैं बाहर चला गया। शाम को जब मैं घूमकर लौटा तो देखा घर में एक अजीब प्रकार की चहल पहल है। माँ कह रही थी, बिना देखे कैसे किसी को कुछ कहा जा सकता है? कहाँ गई कौन जाने। बड़ी बहन कह रही थी, उसे छोड़कर और ले ही कौन सकता है माँ। कल उसकी भावज आई थी ना, उसके लड़के के सिर में भी बहुत सारी फुंसियां थीं। पिताजी कह रहे थे कहीं महाराजिन न ले गई हो। अखिल उससे कह रहा था ये गोरे होने की दवा है, अब लड़के भी तो तुम्हारे सीधे नहीं है ना। पास ही बैठा अखिल पढ़ रहा था। पिताजी की बात में दिलचस्पी लेते हुए वो बोला, बापू, महाराजिन तो हमेशा गोर होने की फिक्र में रहती है। फिर मुझसे पूछा कि ये क्या है, सो मैंने भी कह दिया कि गोरे होने की दवा है।
केठानी अपनी कोठरी में रोटी बना रहा था। उसे बुलाकर पूछा गया तो उसने कहा, जब भैया लगाई हती आपने तो तभी देखी रही, फिर हम नहीं देखन सरकार। मुझे क्रोध आ गया। बोला तो डिबिया पंख लगाकर उड़ गई। केठानी ने मेरी तरफ़ देखा, बोला, भैया। मैंने कहा, चुप हो, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। सुबह मैं डिब्बी लाया और इस समय गायब हो गई। ये सब तुम्ही लोगों की बदमाशी है। केठानी कुछ न बोला, वहीं खड़ा रहा और मैं अपने कमरे में चला गया। मैंने सुना, वो माँ से कह रहा था, मालकिन, चल के मोर कोठरी खोली देख लई। मैं क्या कर रही दवाई ले जाए के? फिर जौन चीज़ लागी मैं मांगने लई हूँ सरकार से। मैं कोट उतार रहा था। न जाने मुझे क्यों क्रोध आ गया और कमरे से निकलकर बोला, चले जाओ अपना हिसाब लेकर, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। आखिर माँ ने बहुत समझाया, पर हम सब भाई बहन ना माने और माँ ने केठानी को बहुत रोकना चाहा और वो यही कहता रहा, जब तक भैया माफ़ न कर देंगे, अपने मुँह से मुझसे रुकने को ना कहेंगे, मैं ना रुकूँगा। और मैंने ना तो केठानी को रुकने के लिए कहा और ना ही वो रुका। हमारे घर की नौकरी छोड़कर वो चला गया, पर घर के सब लोगों को वो प्यार करता था। वो गया ज़रूर, पर तन से गया, मन से नहीं। माँ को भी उसका अभाव बहुत खटका और मुझे तो सबसे ज़्यादा उसका अभाव खटका। वो मेरे कमरे को साफ रखता था, सजा कर रखता था, फूलों का गुलदस्ता नियम से बना कर रखता था। मेरी ज़रूरतें बिना बताए ही समझ जाता था और उनको पूरी भी करता था। पर ज़िद्दी स्वभाव के कारण चाहते हुए भी मैं माँ से कह न सका कि केठानी को बुला लो, जो कि मैं हृदय से चाहता था। एक दिन माँ ने कहा कि केठानी राय साहब के बंगले पर गारा मिट्टी का काम करता है। मैंने सुना तो मेरे दिल पर ठेस लगी। बूढ़ा आदमी डगमग पैर, भला वो गारा मिट्टी का काम कैसे कर सकेगा? फिर भी चाहा कि यदि माँ कहे कि केठानी को बुला लेती हूँ तो मैं इस बार ज़रूर कह दूँगा कि हाँ बुला लो। पर इस बार माँ ने केवल उसके गारा मिट्टी धोने की खबर भर दी और उसे फिर से नौकर रखने का प्रस्ताव ना किया। एक दिन मैं कॉलेज जा रहा था। देखा केठानी सिर पर गारे का तसला रखे चाली पर से कारीगरों को दे रहा है। चालीस फुट ऊपर चाली पर चढ़ा बूढ़ा केठानी। वो खड़ा होकर काम कर रहा था। मेरी अंतरात्मा ने मुझे काटा। ये सब मेरे कारण है और मैंने निश्चय कर लिया कि शाम को लौटकर माँ से कहूँगा, अब केठानी को बुला लो, वो बहुत बूढ़ा और कमज़ोर हो गया है, इतनी कड़ी सज़ा उसे ना मिलनी चाहिए। दिन भर मुझे उसका ख्याल बना रहा। शाम ज़रा जल्दी लौटा। रास्ते पर ही राय साहब का घर था। मजदूरों में विशेष प्रकार की हलचल थी। सुना कि एक मजदूर चाली पर से गिरकर मर गया। पास जाकर देखा वो केठानी था।
मेरा हृदय एक आदमी की हत्या के बोझ से बोझिल हो उठा। घर आकर माँ से सब कुछ कहा। माँ उसके कफन के लिए कोई नया कपड़ा निकाल दो। माँ अपने सीने वाली पोटली उठा लाई। नया कपड़ा निकालने के लिए ज्यों ही उन्होंने पोटली खोली, वो जम्बक की डिबिया खट से गिर गई। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको आज की ये छोटी सी कहानी पसंद ज़रूर आई होगी। एक जम्बक की डिबिया के चक्कर में एक विश्वसनीय नौकर को घर से तो निकाल दिया, लेकिन उसके बाद में उसकी स्थिति देखकर उस पर दया भी आती थी कई बार। फिर भी सिर्फ अपनी नाक की और अपनी इज्जत के चक्कर में उसे वापस बुलाने की हिम्मत नहीं हुई। और इन सब में अंत में वो बेचारा बूढ़ा अपने शरीर से ज़्यादा बल वाला काम करते करते एक दिन ऊपर से गिरकर मर गया। तो दोस्तों, ऐसे कई छोटे छोटे किस्से हमारे जीवन में भी होते हैं, जहाँ हम सिर्फ शक के आधार पर एक निर्णय ले लेते हैं और कई बार वो निर्णय गलत होता है। जब हमें उसके गलत होने का पता चलता है तो हमारा दिल बड़ा दुखता है, पर जैसा कि इस कहानी में है कि परिस्थिति हाथ से ही निकल गई, तो उस परिस्थिति में चाहे हम किसी भी चीज़ का मलाल करें, लेकिन जो घट गया है उसको उल्टा नहीं कर सकते या उसको वापस नहीं ला सकते। तो इसीलिए किसी के भी बारे में कोई राय बनाने से पहले एक बार परिस्थितियों को समझने की कोशिश करें। जल्दी से जल्दबाजी में लिया गया डिसीजन कई बार बहुत नुकसानदायक होता है। वो कई बार खुद को ही मानसिक तौर पर प्रताड़ना दे जाता है। तो दोस्तों, आज की ये कहानी यहीं पे समाप्त करती हूँ। जल्दी ही एक नई कहानी के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप अपना और अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए, खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। नमस्कार।